Hello guys welcome to my channel. So guys आज हम एक हिंदी में Story रीड करने वाले हैं। चलिए गाइस करते हैं। पल्लव भारत के दक्षिण भाग के एक खूबसूरत गांव का रहने वाला है। उसका गांव का नाम फुहार है। इस नाम के पीछे भी एक कारण है। गांव में सिंचाई के लिए फुलवारों का प्रयोग किया जाता है, जिस कारण यह गांव विलेज कहलाने लगा है। फुहार गांव अपनी हरियाली के लिए दूर दूर तक जाना जाता है। यह यहाँ की ताज़ी हवा, सुबह शाम पक्षियों की चहचहाहट, पत्तियों की सरसराहट और पास की नदी की कलकल यहाँ के वातावरण को सुहाना बनाए रखती हैं। हरियाली के कारण यहाँ का मौसम हमेशा सुहा सुहावना बना रहता है। गांव की प्राकृतिक शोभा ही निराली है। मानो धरती माँ ने इस खूबसूरत का वरदान दिया हो। गांव के बच्चे और बूढ़े भी सभी इसकी सुंदरता को बनाए रखने के लिए निरंतर कोशिश करते रहते हैं। इसी कारण यहाँ चारों ओर आम, अनार, कटहल, नारियल और आदि के पेड़ ही पेड़ नज़र आते हैं। लेकिन पहले यह गांव ऐसा नहीं था। कैसे बना यह गांव इतना हरा भरा, सुंदर और निराला? आखिर कैसे सब गांव से अलग दिखने लगा यह गांव? हम अपनी छोटी छोटी कोशिश से ही बड़े बन जाते हैं। यही सीख फुहार विलेज के सभी बच्चों को दी गई थी। बच्चे अपने हर जन्मदिन पर पौधे लगाते हैं। वह जितने वर्ष के हो जाते हैं, उन्हें उतने पौधे लगाने होते हैं। यह काम अपनी दो वर्ष की उम्र से आरंभ करते हैं। पल्लव की आयु अब आठ है, आठ वर्ष है। वह भी जब दो वर्ष का था तब से वह पौधे लगा रहा है। वह अब तक दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस is equal to पैंतीस पौधे अपने जन्मदिन पर लगा चुका है। साथ ही अप, उसने अपने दोस्तों के जन्मदिन पर रिटर्न गिफ्ट में मिले पौधों भी लगाए हैं। अब तो उसका बगीचा ही तैयार हो चुका है। पल्लव द्वारा लगाए गए पेड़, सड़क, पाठशाला, अस्पताल, मैदान, खेत और खलिहान सभी जगह हैं। फुलहार गाँव के हर बच्चे के जन्मदिन पर गाँव ग्राम पंचायत की ओर से सभी बच्चे के लिए प्रतिभोज का आयोजन किया, आयोजन होता है। उन्हें स्वादिष्ट व्यंजन खिलाए जाते हैं और रिटर्न गिफ्ट के रूप में नन्हे पौधे दिए जाते हैं। उन्हें बताया जाता है कि यह नन्हे पौधे बड़े होकर पेड़ बन जाते हैं। यह हमारी प्राणवायु ऑक्सीजन को साफ़ करके स्वस्थ जीवन देते हैं। गाँव के किशोरों द्वारा पौधे लगाने से उन होने वाले लाभों के वीडियो भी दिखाए जाते हैं। इनसे प्रभावित बच्चे धरती माँ की सुंदरता बनाए रखने की जी तोड़ कोशिश करते रहे रही। विशेषताएँ इस गाँव को दूसरे गाँव से अलग करती है। ए, एक बार ऐसा भी हुआ कि कुछ लालची व्यापारियों की नज़र गाँव के हरे भरे पेड़ों पर पड़ी। उन्होंने गा, उन्होंने गाँव के लोगों को लालच दिया, पेड़ काटो और कारखाने में भिजवाओ, धन कमाओ और खुशहाली हो जाओ। गाँव वालों की ओर से उन व्यापारियों के लिए प्रतिभोज का आयोजन किया गया। गाँव के मैदान में मैदान में सफ़ेद कपड़े का एक पर्दा लगाया गया। भोजन के बाद उस पर प्रोजेक्ट द्वारा एक वीडियो दिखाया जाने लगा। देखते ही देखते पर्दे पर कुछ चित्र, कुछ आकृतियाँ उभरने लगी। वह वे चित्र बता रहे थे। गाँव के पेड़ काट दिए गए। उन्हों उन्हें सुख कर सुखा कर लकड़ियाँ कारखानों में भेजी गई फल दवाई डालकर पकाए जाने लगे। घरेलू खाद की जगह रसायन का इस्तेमाल हो रहा है। पेड़ काट कट गए, इसलिए झूले भी नहीं रहे। पेड़ की छाया नहीं तो खेलने के लिए बच्चे भी नहीं आए। बच्चे घर का खाना छोड़कर चिप्स आदि चीज़ों से पेट भरने लगे। उन्होंने उन्हें तरह तरह की बीमारियां होने लगी। पेड़ कम हो गए थे, इसलिए जगह जगह धूल उड़ने लगी। बारिश का पानी नदी में बहकर जाने लगा। पानी की कमी हो गई। गांव की हरियाली ख़त्म हो गई। लोगों को सांस की बीमारी होने लगी। हरा भरा गांव बंजर ज़मीन बन गया। लोग गांव छोड़कर शहर की ओर जाने लगे। सभी गांव वालों और व्यापारियों मूर्ति बनाकर यह छाया चित्र देख रहे थे। कुछ की आंखें नम होने लगी तो किसी के आंसू बहने लगे। वीडियो रोक दिया गया। व्यापारियों का मन भी बदल गया था। उनको अपने किए पर पछतावा था। उन्होंने लाभ के लिए वातावरण का को नुकसान न पहुंचाने का निर्णय लिया। आज भी बहुत सारे लोग फहार गांव से प्रेरणा लेकर अपने आसपास के वातावरण को हरा भरा और स्वच्छ बनाने में लगे हैं। क्या आप भी इसमें अपना कुछ योगदान देंगे? एंड गाइज यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है, इनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, लेकिन मैं आपके लिए एक बार रीड कर देती हूँ। बच्चों को नन्हे पौधे के बारे में क्या बताया गया? वीडियो का सब सब पर क्या प्रभाव पड़ा? यहाँ पर गाइज हमारे पास कुछ और क्वेश्चन है, इन्हें भी रीड कर लेते हैं। ग्रामवासी और व्यापारियों ने मिलकर क्या निर्णय लिया? कि सभी लोग एक दूसरे का ध्यान रखें तो कोई भी गांव कैसा होगा। यहाँ पर कुछ टिक मार्क है, ये है टिक मार्क। सो गाइज अगर आपको इन गाइज आपको ये फाइंड करने हैं तो आप फाइंड कर लीजिए। एंड गाइज जो इनका आंसर होगा वो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर देना।
आई होप गाइस आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब। Bye bye.